तो कौन से फंड से मिलेगा मुनाफा दमदार? आइए बात करते हैं Moneyfront के सीईओ मोहित गांग से। मोहित, ऐसे कौन से फंड आप बताने वाले हैं जिनसे इस त्योहारी सीजन दमदार मुनाफा कमाया जा सकता है और वो कौन सी कैटेगरीज है जो आपको है पसंद?
जी स्वाति स्वाति तो देखिए जिस तरह का मार्केट में अभी उछाल देखा है हमने लास्ट एक साल से, एक डेढ़ साल से, और वहाँ पर जो मेजॉरिटी ऑफ the rally है वो मिड और स्मॉल कैप सेगमेंट में आई है। अगर आप देखें तो लार्ज कैप फंड्स ने इतना परफॉर्म नहीं किया है। In fact compare to mid and small cap एक तरह से अगर रिलेटिवली देखा जाए तो बहुत हद तक अंडर परफॉर्म ही किया है लार्ज कैप्स ने। बट मुझे ये लगता है कि किसी भी निवेशक के पोर्टफोलियो में लार्ज कैप का एलोकेशन कम से कम 50 से 60 प्रतिशत होना ही चाहिए। और यहाँ पर मेरी जो अभी के मार्केट को देखते हुए चॉइस है अगले एक या दो साल के लिहाज से, वहाँ पर मुझे सबसे पहली चॉइस रहेगी एक अच्छे लार्ज कैप फंड की। और वहाँ लार्ज कैप में मैं पैसिव स्ट्रेटजीज को ही ज़्यादा तवज्जो देता हूँ। तो यहाँ पर मुझे Pru ICICI Nifty 50 index fund ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। देखिए इसमें बहुत ही सहूलियत है, इसका एक्सपेंस रेशियो बहुत कम है। आप फाइनली निफ्टी की 50 कंपनियों में निवेश कर रहे हैं जो इस देश की सबसे सर्वश्रेष्ठ कंपनीज हैं, जो इस देश की सबसे जानी मानी, सबसे ज़्यादा स्टेबल और सबसे बड़ी कंपनीज में। तो इसमें गलत जाने का चांस कम है। कल को अगर मार्केट में करेक्शन भी आता है तो ये वो कंपनीज होंगी जो सबसे पहले बाउंस बैक करेंगी। तो लो वोलेटिलिटी के साथ में अच्छे स्टेडी रिटर्न्स के लिए अगर आपको लंबी अवधि के लिए निवेश करना है तो आँख बंद कर कर कोई भी निवेशक एक निफ्टी इंडेक्स फंड का चुनाव कर सकता है। यहाँ पर Pru ICICI Nifty index fund मुझे अच्छा लगता है, इसका एक्सपेंस रेशियो भी कम है, ट्रैकिंग एरर भी काफ़ी अच्छा है, तो उस लिहाज से ये फंड काफ़ी अच्छा लगता है। तो सबसे पहला तो ये। दूसरा, लार्ज कैप में ही एक अलग तरह का फंड है जिसे फैक्टर बेस्ड फंड कहते हैं या फिर स्मार्ट बीटा फंड भी कहते हैं। वो है UTI momentum 200 Nifty, UTI momentum 50 Nifty 200 index fund. तो इसका जो अ, अ, तरीका है स्वाति, वो ये है कि निफ्टी की जो 200 टॉप कंपनीज हैं उनमें वो ऐसी कंपनीज का चुनाव करता है जहाँ पर मोमेंटम सबसे ज़्यादा तेज़ है, जहाँ पर तेज़ी बहुत चल रही है, जहाँ पर खरीदारी बहुत हो रही है, जहाँ पर प्राइस एक्शन बहुत चल रहा है। तो उन कंपनीज के स्टॉक्स को, ये एक एनएसई का बनाया हुआ इंडेक्स है, तो इस इंडेक्स में लगातार चेंजेस भी होते रहते हैं बेसिकली। पर यहाँ पर एनएसई उन स्टॉक्स का चुनाव करता है निफ्टी के 200 के यूनिवर्स में से जिन पर मोमेंटम बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है। और मोमेंटम इन्वेस्टिंग एक टाइम टेस्टेड तरीका है investment का जिसमें काफ़ी अच्छे रिटर्न भी बनते हैं निवेशकों को। तो ये जो फंड है ये मोमेंटम को कैप्चर करता है। ये भी एक पैसिव इंडेक्स Fund strategy ही है, इसे फैक्टर बेस कह सकते हैं। तो ये पैसिव और एक्टिव के बीच का एक तरीका है। तो यहाँ पर वो 30 कंपनियाँ जिनका मोमेंटम सबसे तेज चल रहा है 200 के पूरे यूनिवर्स में, उनका सिलेक्शन करा जाता है और यह है यूटीआई का फंड। तो ये दो फंड जो है ये मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। लार्ज कैप भी है और इनमें एक अलग तरह की स्ट्रैटेजी भी है, पैसिव भी है, एक्सपेंस रेशियो भी कम है। अगले एक से तीन साल के लिहाज से या लंबी अवधि के लिए अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो मुझे लगता है ये दो फंड काफ़ी अच्छे रहेंगे।
जी, तो पसंदीदा फंड मोहित के पैसिव स्ट्रैटेजी में खास तौर पर जो आपके पोर्टफोलियो को बना सकते हैं दमदार। बहुत धन्यवाद करेंगे मोहित आपका हमारे साथ इस खास चर्चा में शामिल होने के लिए।